आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी और सबको पसंद आने वाला Jain Paneer Kathi Roll, जिसमें हम एक रैप बनाएंगे, यानी ऊपर से क्रिस्पी और खाने में एकदम सॉफ्ट लच्छा पराठा बनाएंगे और चटपटा पनीर का स्टफिंग बनाएंगे। एकदम टेस्टी लगता है। कभी-कभी रोटी, सब्जी, दाल चावल ऐसा रेगुलर खाने का मन ना हो तो ये Paneer Kathi Roll ज़रूर ट्राई करना। कभी बच्चों का भी मन होता है कि कुछ नया खाना है, तभी आप Paneer Kathi Roll बनाकर दे सकते हो, बच्चे बहुत खुश हो जाएंगे।
जय जिनेंद्र, welcome to My Jain Recipe. मैं हूं जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
Paneer Kathi Roll बनाने के लिए सबसे पहले हम पराठे के लिए आटा लगाएंगे। तो मैंने यहाँ डेढ़ कप गेहूं का आटा लिया है, आधी टीस्पून नमक डाल देंगे और एक टेबलस्पून ऑयल भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। ऑयल की जगह आप घी भी ऐड कर सकते हो। और मैंने हेल्दी बनाने के लिए सिर्फ गेहूं के आटे का ही यूज़ किया है। आप चाहो तो सिर्फ मैदे का भी यूज़ कर सकते हो या फिर गेहूं और मैदा मिक्स करके भी बना सकते हो। तो देखिए थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और एकदम सॉफ्ट आटा लगाकर तैयार करेंगे। तो ये आटा हम जैसे पराठे के लिए लगाते हैं वैसे ही आटा लगाना है। तो देखिए आटा लगकर तैयार है। अब हल्का पानी वाला हाथ करके हम आटे को अच्छे से मसलेंगे। तो ये प्रोसीजर हमें कम से कम तीन से चार मिनट के लिए करना है, जिससे ये पराठा एकदम सॉफ्ट बनेगा। तो हमें आटे को बहुत अच्छे से मसल देना है। अब आटे को हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। तब तक हम स्टफिंग के लिए सब्जियां कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ थोड़ी पत्ता गोभी ली है, इसे हम इस तरह ग्रेटर की मदद से ग्रेट कर लेंगे। तो मैंने ये जो चिप्स बनाते हैं वही ग्रेटर का यूज़ किया है, जिससे ये कैबेज एकदम पतली पतली और लंबी निकलेगी। अगर आप कैबेज को स्किप करना चाहो तो स्किप भी कर सकते हो। अब यहाँ मैंने दो मीडियम साइज़ के कैप्सिकम लिया है, इसे हम इस तरह पतला पतला और लंबा कट कर लेंगे। तो हमें रोल बनाने के लिए सब्जियां को भी पतला पतला और लंबा कट कर लेना है। अगर ज़्यादा लंबा है तो बीच में इस तरह एक कट लगा देंगे। अब टमाटर को भी हमें इस तरह पतला पतला और लंबा कट कर लेना है। तो मैंने यहाँ बीच में भी एक कट लगा दिया है, जिससे टमाटर की स्लाइस पतली निकलेगी। देखिए बीच में भी एक और कट लगा दिया तो ज़्यादा लंबा नहीं होगा। देखिए मैंने यहाँ टमाटर और कैप्सिकम दोनों को इस तरह मैंने पतला और लंबा कट कर लिया है। अब हम पनीर को भी कट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ दो सौ ग्राम पनीर लिया है और पनीर को भी हम थोड़े बड़े टुकड़ों में कट करेंगे। पनीर यहाँ मैंने आज रेडीमेड ही यूज़ किया है, आप चाहो तो घर पर भी पनीर बना सकते हो। तो देखिए पनीर को हमें थोड़े इस तरह बड़े टुकड़ों में कट करना है। अब पनीर को हम मैरिनेट करेंगे। तो एक बाउल में दो से तीन टेबलस्पून गाढ़ा दही ले लेंगे, यानी हंकड़ लेना है। अब इसमें दो चम्मच सरसों का तेल ऐड करेंगे, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, आधी टीस्पून गरम मसाला पाउडर, आधी टीस्पून सौंठ पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून काला नमक, आधी टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच नींबू का रस ऐड करेंगे। और सारे मसाले को हम चम्मच से इस तरह मिक्स कर लेंगे, जिससे सारा मसाला दही में अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब इसमें पनीर के टुकड़े भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जिससे पनीर में सारा मसाला अच्छे से लग जाएगा, यानी पनीर अच्छे से मैरिनेट हो जाना चाहिए।
और हल्के हाथ से मिक्स करेंगे, जिससे पनीर के टुकड़े भी टूटेंगे नहीं। अब बीच में हम इस तरह थोड़ा सा गैप बना देंगे और इसमें एक कटोरी रखकर जलता हुआ कोयला ऐड करेंगे और ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे और ढक्कन से ढककर दो से तीन मिनट के लिए रख देंगे, जिससे ये पनीर एकदम स्मोकी फ्लेवर का बन जाएगा। अब कटोरी को हटा लेंगे और नॉनस्टिक पैन में एक टेबलस्पून ऑयल डाल देंगे और जो हमने पनीर के टुकड़े मैरिनेट किए थे वो सारा पनीर इसमें ऐड कर देंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पर पनीर को अच्छे से सौते कर लेंगे। तो गैस की फ्लेम बिल्कुल स्लो नहीं रखनी है, नहीं तो ये पनीर चुई हो जाएगा। तो हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही सौते करना है। तो देखिए सारे मसालों का टेस्ट अच्छे से पनीर में लग जाएगा। तो हमें मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही पनीर को सौते करना है। तो देखिए इस तरह पनीर थोड़ा ड्राई हो जाएगा तब हमें बीच में थोड़ा सा गैप बना लेना है और उसमें हम सब्जियां ऐड करेंगे। तो जो हमने कैबेज, कैप्सिकम और टमाटर कट करके रखा था वो सारी सब्जियां ऐड कर देंगे और ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रिंकल करेंगे और कोई मसाला हम ऐड नहीं करेंगे। और मीडियम टू हाई फ्लेम पर सब्जियों को भी हमें हल्का सौते कर लेना है, जिससे सब्जियों में क्रंची बना रहेगा और सब्जियां बिल्कुल सॉफ्ट नहीं बनेगी। तो देखिए Paneer Kathi Roll का स्टफिंग बनाने के लिए सब्जियों को हमें क्रंची रखना है। अगर ज़्यादा पकाएंगे तो सब्जियों में से पानी छूटने लगेगा। अब स्टफिंग बनकर तैयार है और 15 से 20 मिनट के बाद आटे को भी हम चेक कर लेंगे और हल्का ऑयल लगाकर आटे को चिकना कर देंगे और एक बार अच्छे से मसल देंगे। तो देखिए आटा एकदम स्मूथ हो गया है। अब इसमें से हम बड़ी साइज़ की लोई बनाएंगे। तो इतने आटे में से हम पाँच लोई बनाएंगे और उसे हम बेल देंगे। तो पहले हल्का सूखा आटा लगाकर बेल देंगे। तो ये रोटी को हमें पहले एकदम पतली बेल देनी है और पतली बेलने के बाद हम इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे और घी डालकर फिर अच्छे से स्प्रेड करेंगे। आप चाहो तो ऑयल भी स्प्रेड कर सकते हो या फिर बटर का भी यूज़ कर सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ घी अच्छे से स्प्रेड कर दिया है। अब थोड़ा सा सूखा आटा भी छिड़क देंगे क्योंकि हमें ये लच्छा पराठा बनाना है। अब इसे हम एक एक प्लेट्स लेते जाएंगे और फिर फोल्ड करते जाएंगे, जिससे ये पराठा एकदम लच्छेदार बनेगा। अब इसे हम थोड़ा स्ट्रेच कर लेंगे और फिर इस तरह गोल कर देंगे। तो गोल गोल करते जाएंगे और फिर फोल्ड कर लेंगे। जो लास्ट में एंड पार्ट होगा उसे हम पीछे की साइड टक कर देंगे। और इसी तरह हमें सारी लोई बनाकर तैयार करना है। तो इतने आटे में से मैंने पांच लोई बनाकर तैयार कर दी है। अब हल्का सूखा आटा लगाकर इसे हम बेल देंगे। तो ये लच्छा पराठा हमें थोड़ा मोटा बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, हल्का मोटा रखेंगे। तो देखिए पराठा बेल कर तैयार है। अब इसे हम रोस्ट करेंगे और आप थिकनेस भी देख सकते हो। और रोस्ट करने के लिए मैंने नॉनस्टिक पैन का ही यूज़ किया है। गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखेंगे। जब तक ये पराठा रोस्ट होता है तब तक हम दूसरा पराठा भी बेल कर तैयार कर देंगे।
तो देखिए ये पराठा भी बेल दिया है। अब दो से तीन मिनट के बाद साइड चेंज कर लेंगे और दूसरी साइड भी हम रोस्ट करेंगे। तो इस तरह हल्के स्पॉट दिखने के बाद हम ऊपर थोड़ा सा घी डाल देंगे और साइड चेंज करके मीडियम टू हाई फ्लेम पर हल्का प्रेस करते हुए पराठे को रोस्ट कर लेंगे। और दूसरी साइड भी हम थोड़ा सा घी डाल देंगे और वापस साइड चेंज कर लेंगे और पलट पलट कर दोनों बाजू से मीडियम टू हाई फ्लेम पर अच्छे से क्रिस्प होने तक रोस्ट करेंगे। तो हमें गैस की फ्लेम मीडियम टू हाई रखनी है, जिससे पराठा ऊपर से अच्छे से सीख जाएगा और अंदर से भी सॉफ्ट रहेगा। तो देखिए ये पराठा रोस्ट कर लिया है। अब दूसरा पराठे को भी हम रोस्ट करने के लिए तवे पे डाल देंगे और जो रोस्ट किया था वो पराठे में हम रैप बनाकर तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा बीच में ग्रीन चटनी स्प्रेड करेंगे और ग्रीन चटनी स्प्रेड करने के बाद जो हमने Paneer Kathi Roll का स्टफिंग बनाया था वो ऐड करेंगे। वैसे ये स्टफिंग काठी पर पनीर और सब्जियां को ग्रिल करके फिर बनाया जाता है, पर ये घर पर बनाना आसान नहीं है तो हमने तवे पे ही बनाया है। अब स्टफिंग के ऊपर टोमेटो सॉस भी डाल देंगे और थोड़ा सा मेयोनीज़ भी डाल देंगे। तो मेयोनीज़ भी आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा डाल सकते हो। थोड़ा सा चाट मसाला, काली मिर्च पाउडर, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची और हरा धनिया डाल देंगे और रैप को हम फोल्ड कर लेंगे। और रैप फोल्ड करने के बाद इसे हम रैप पेपर या फिर टिश्यू पेपर पे रख देंगे और इसे हम कवर कर लेंगे। बहुत ही मज़ेदार एकदम स्ट्रीट स्टाइल Paneer Kathi Roll बनकर तैयार है। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो आप भी Dinner के लिए एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सभी को बहुत पसंद आएगा।
Thank you so much for watching.